दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तौकते चक्रवाती तूफान से तबाही के बीच गुजरात और दीव का हवाई दौरा किया। उन्होंने ऊना, दीव, जाफराबाद और महुआ जैसे इलाकों का हवाई सर्वेक्षण करने के बाद नुकसान से बचाने उच्च अधिकारियों को जरूरी निर्देश भी दिए। आज पीएम अहमदाबाद में बैठक करने वाले हैं, जहां वे अधिकारियों से जमीनी नुकसान और बचाव कार्यों पर चर्चा करने वाले हैं। असल में तौकते तूफान महाराष्ट्र को पार करते हुए गुजरात पहुंच गया है। उसकी तीव्रता ज्यादा होने से कई इलाकों में भारी बारिश और तूफानी हवाओं के कारण भारी नुकसान हुआ है। नौसेना ने Mumbai से 175 किलोमीटर दूर समुद्र में बार्ज पी 305 पर फंसे 273 लोगों में से एक सौ चौरासी को बचा लिया है। यहां से कुल 1400 भी बरामद किए गए हैं, जबकि ओएनजीसी के 89 लोग अभी भी समुद्र में लापता हैं और नौसेना का राहत और तलाशी अभियान जारी है। असल में चक्रवाती तूफान तौकते के कारण Mumbai के समुद्र में 4 जहाजों पर सवार कुल 713 लोगों के फंसे होने की खबर थी, जिनमें से 620 लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, जबकि बाकी की तलाश अभी भी चल रही है। देश में कोरोना की रफ्तार कम होने लगी है। बीते 24 घंटों में कुल दो लाख सड़सठ हजार तीन सौ चौंतीस नए मामले सामने आए हैं। हालांकि जान गंवाने वालों की संख्या बढ़ी है। 24 घंटे में रिकॉर्ड 4,529 मौतें सामने आई है। वहीं कोरोना के उपचार में जुटे 270 डॉक्टरों के भी जान गंवाने की खबर है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कोरोना की दूसरी लहर के बीच इन डॉक्टरों की मौत की जानकारी साझा की है। जाहिर है कोरोना डॉक्टरों को भी अपना शिकार बना रहा है। हालांकि राहत की बात यह है कि बीते 24 घंटों में 3,90,000 लोग कोरोना को हराकर स्वस्थ हुए हैं। मोदी सरकार ने राज्यों में कोविड वैक्सीन की किल्लत को दूर करने बड़ा प्लान तैयार किया है। केंद्र 1 जून से 15 जून तक सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कुल पांच करोड़ छियासी लाख डोज फ्री उपलब्ध कराने की तैयारी में है। इसके अलावा जून के अंत तक वैक्सीन उत्पादकों के पास चार करोड़ सत्तासी लाख डोज उपलब्ध होंगी, जिसे राज्य सरकार या प्राइवेट हॉस्पिटल सीधे खरीद सकेंगे। इनमें कोविशील्ड और कोवैक्सीन शामिल हैं, जिसके लिए केंद्र सरकार ने जिला स्तर पर इंतजाम करने की भी अपील की है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कोरोना वैक्सीन की किल्लत को दूर करने के लिए 10 कंपनियों को टीका उत्पादन की परमिशन देने का सुझाव दिया है। वाइस चांसलर ऑफ India की वर्चुअल बैठक में केंद्रीय मंत्री मनसुख मांडविया को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि यदि हर राज्य में 10 सक्षम कंपनियों को कोलैबोरेशन के तहत कोविड वैक्सीन बनाने की मंजूरी दी जाती है तो इससे वैक्सीन की किल्लत दूर होगी और शीघ्र वैक्सीनेशन हो सकेगा। हालांकि आज उन्होंने एक ट्वीट में यह भी जानकारी दी कि उनके सुझाव से पहले ही संबंधित मंत्रालय ऐसे उपक्रम को शुरुआत करने की पहल कर चुका है। उन्होंने इसे जरूरी और सराहनीय बताते हुए विश्वास जताया कि हम जल्द ही कोरोना को हराने में सफल होंगे।
बिहार विधानसभा में नेता विपक्ष तेजस्वी यादव ने कोरोना के बढ़ते मरीजों को देखते हुए अपने सरकारी आवास को ही कोविड सेंटर में तब्दील कर दिया है। खुद तेजस्वी ने ट्वीट कर इस कोविड हॉस्पिटल का वीडियो शेयर किया है। इस सेंटर में जरूरी मेडिकल दवाओं, आवश्यक उपकरणों के साथ ही खाने पीने की निःशुल्क सुविधाएं उपलब्ध कराई गई हैं। तेजस्वी ने इसे राजद कोविड सेंटर नाम दिया है और नीतीश सरकार से इसे अपनाने की अपील की है। तेजस्वी यादव ने जरूरत पड़ने पर इसे और विस्तारित करने का भी भरोसा दिलाया है और अधिग्रहित कर सरकार से संचालन का अनुरोध किया है। कोविड संक्रमण काल में जब हॉस्पिटलों में मरीजों की भरमार है, तब ऐसे समय में तेजस्वी यादव के इस पहल की जमकर सराहना हो रही है। दिल्ली सरकार ने कोरोना से जूझ रहे परिवारों को बड़ी राहत का ऐलान किया है। सीएम केजरीवाल ने कोरोना के कारण जान गंवाने वाले बेसहारा परिवारों को प्रत्येक मृत्यु पर पचास हजार का मुआवजा और कमाऊ व्यक्ति की मौत पर पच्चीस सौ रुपए का हर महीने पेंशन देने का भरोसा दिलाया है। इसके साथ ही अनाथ हुए बच्चों को फ्री शिक्षा और 25 सालों तक हर महीने ढाई हजार की आर्थिक सहायता की भी घोषणा की है। जिनके पास राशन कार्ड नहीं है, उन्हें भी मुफ्त राशन देने का प्रावधान किया गया है। दिल्ली सरकार की यह पहल अन्य राज्यों के लिए मिसाल बन सकती है, जहां कोरोना के कारण लाखों लोग अब तक जान गंवा चुके हैं। महाराष्ट्र में कोरोना के मामले घटने लगे हैं, लेकिन मौतों का आंकड़ा अभी भी उफान पर है। राज्य सरकार कोरोना संक्रमण रोकने लगातार वैक्सीनेशन करवा रही है। अब तक दो करोड़ दो लाख इकतीस हजार नागरिकों को कोविड वैक्सीन दी जा चुकी है। हालांकि वैक्सीन की किल्लत होने के नाते राज्य के कई शहरों में वैक्सीनेशन ठप हो गया है। Mumbai और उपनगरों में भी कोविड वैक्सीन की दूसरी डोज नहीं मिल रही है, जिसे लेकर नागरिक परेशान हो रहे हैं। महाराष्ट्र में कोरोना से पैदा हुए म्यूकर माइकोसिस यानी ब्लैक फंगस से संक्रमित मरीजों की संख्या 2000 के पार पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने जानकारी साझा करते हुए बताया है कि ब्लैक फंगस ने अब तक बावन लोगों की जान ले ली है, वहीं आठ मरीजों की एक आंख की दृष्टि छीन ली है। फिलहाल सीएम उद्धव ठाकरे ने म्यूकर माइकोसिस के प्रति जागरूकता फैलाने का आह्वान करते हुए ऐसे रोगियों को मुफ्त इलाज उपलब्ध कराने का भी भरोसा दिलाया है। Navi Mumbai के शिवसेना नेता विजय चौगुले ने ऐरोली की एक हाउसिंग सोसाइटी में खुद का कोविड हॉस्पिटल बनाकर महाराष्ट्र में एक नई मिसाल कायम कर दी है। कम्युनिटी हॉल में बने इस कोविड हॉस्पिटल में 26 बेड हैं, जिनमें वेंटिलेटर, आईसीयू और ऑक्सीजन की सुविधा उपलब्ध है। यहां सोसाइटी के 2000 लोगों के लिए कोरोना का इलाज करने की व्यवस्था की गई है। नगर विकास मंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि मेरी सोसाइटी मेरी जिम्मेदारी के तहत यदि ऐसा हॉस्पिटल हर सोसाइटी बनाती है तो इससे बाहरी हॉस्पिटलों का भार घटेगा और लोगों को अपने घर के पास कोरोना का इलाज आसानी से उपलब्ध हो सकेगा।
Navi Mumbai में कोरोना की संख्या घट रही है, हालांकि इसके लिए जरूरी वैक्सीनेशन पूरी तरह से ठप हो गया है। हालत यह है कि 45 साल से अधिक उम्र के ऐसे नागरिक जिन्होंने कोविड वैक्सीन की पहली डोज ले ली है, उन्हें दूसरी डोज तक नहीं मिल रही है। आज नवी मुंबई के सबसे बड़े वैक्सीनेशन सेंटर ईएसआईएस और मनपा हॉस्पिटल में सीनियर सिटीजन्स दूसरी डोज के लिए परेशान दिखे। उन्होंने कहा कि उन्हें दूसरी डोज के लिए बुलाया गया था, लेकिन सेंटर पर वैक्सीन उपलब्ध नहीं होने से उन्हें भटकना पड़ रहा है। बता दें कि नवी मुंबई के सभी वैक्सीनेशन सेंटर फिलहाल बंद हैं। आज के बुलेटिन Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन Mumbai, नवी मुंबई और महाराष्ट्र समेत देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1IndiaLive। नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1IndiaLive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।